हाय एवरीवन, मेरे चैनल Damad ki Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरी तरफ से आप सभी को मकर संक्रांति की बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। आज मकर संक्रांति स्पेशल में आपके लिए तीन तरह की रेसिपी लेके आए हैं। वो सभी मकर संक्रांति में सभी घरों में बनती है। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा बेल आइकन के साथ। मैं Til के laddu बनाने जा रही हूँ। सौ ग्राम मैंने काले Til लिए और सौ ग्राम पिसा हुआ गुड़ लिया है। और Til के laddu बनाने के लिए दोनों चीज़ बराबर लेनी चाहिए। जैसे सौ ग्राम Til है तो सौ ग्राम गुड़ होना चाहिए। मैंने गैस पर फ्राई पैन को गर्म करने रख दिया था और मैं अब इसमें Til को अच्छे तरीके से भूनूंगी और चला चला बराबर चलाती रहूँगी जिससे जले नहीं। Til बहुत ही गर्म और ताकतवर होते हैं, इसे सर्दी में ही खाया जाता है। आप इसे बना के देखिए, ये कितने टेस्टी होते हैं। और बच्चों को तो वैसे भी काले Til के laddu बहुत ही पसंद होते हैं। मेरे Til भूनने लगे हैं और Til भूनने की पहचान यही है कि Til से अच्छी सी महक आने लगती है और वो ये चिटकने लगते हैं। और अब मेरे Til भुन गए हैं, अब मैं इसको एक प्लेट में निकाल लूँगी। अब मैं इसको ठंडा होने दूँगी और इसी फ्राई पैन में मैं अपना गुड़ पकाऊँगी। और मैं सारा गुड़ इसमें डाल दूँगी और सिर्फ एक चम्मच पानी इसमें डालूँगी। ज़्यादा पानी डालूँगी तो इसको ज़्यादा देर तक मुझे पकाना पड़ेगा, इसलिए मैं सिर्फ इसमें एक ही चम्मच पानी डालूँगी। मैं इसको लो फ्लेम में दो मिनट के लिए पकाऊंगी। और मैंने काला गुड़ ले रखा है, आप इसे किसी भी गुड़ में पका सकते हैं, क्योंकि मुझे काले Til बनाने थे इसलिए मैंने काला गुड़ लिया है। और देखिए मेरा गुड़ अब पकने लगा है और उबलने लगा है। अब मैं इसको चेक करूंगी, एक कप में पानी लेकर के इसको देखूंगी कि जम रहा है कि नहीं। और देखिए मैंने एक कप पानी लिया और इसमें मैं देख रही हूँ, हाँ देखिए इसमें ये अंदर जमने लगा है। जब ये जमने लगता है तो आप समझ लीजिए कि अब laddu परफेक्ट बन जाएंगे। अब मैं इसको गैस को बंद कर दूंगी और इसमें Til डाल दूंगी। सारे Til को अच्छे से इसमें मिक्स करूंगी जिससे गुड़ बढ़िया मिक्स हो जाए। और देखिए मेरा ये अच्छे से मिक्स होने लगा है। अब इसको मैं मिक्स करते करते इसको मैं हल्का ठंडा करूंगी, क्योंकि मुझे ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। मैं दोनों हाथों में पानी लगाऊंगी जिससे laddu का पेस्ट मेरे हाथों में ज़्यादा गर्म ना लगे। अब मैं laddu बनाऊंगी। देखिए कितने अच्छे से laddu बन गए हैं और मुझे इससे पता चलता है कि मेरे Til और गुड़ अच्छे से मिक्स हो गए हैं। और मैं इसी तरीके से सारे laddu बना के रख लूँगी। मेरे सारे laddu बन गए हैं। अगर आपको मेरे laddu की रेसिपी अच्छी लगी हो तो मैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब मैं Khichadi की तैयारी करती हूँ।
खिचड़ी बनाने के लिए पर दो गिलास चावल लिए एक गिलास दाल ली है और मैं पाँच मेंबरों के लिए खिचड़ी बनाने जा रही हूँ। आप जितनी चावल लीजिए और उतने से आधी दाल लीजिएगा, और जैसे कि एक गिलास चावल में आधा गिलास दाल। मैंने इसी गिलास से चावल भी नापे और दाल भी नापी है। खिचड़ी में मैं ये सब सब्ज़ियाँ और मसाले डालूँगी। तीन प्याज हैं, तीन टमाटर हैं, दो हरी मिर्चा है और आधी चम्मच हींग ली है, दो चम्मच नमक लिया है और एक चम्मच जीरा लिया है। मैंने गैस के ऊपर तेल को गर्म करने पहले ही कुकर में रख दिया था और मैंने इसमें चार चम्मच तेल डाला है। आप अपने अनुसार तेल डाल सकते हैं। मैंने एक चम्मच जीरा डाला, आधी चम्मच हींग डाली और दो हरी मिर्चा काट के डाल दी। अब मैं इसको थोड़ी देर चटकने दूँगी, इसके बाद मैं प्याज डालूँगी। प्याज को मुझे ज़्यादा लाल नहीं करना है, हल्का ही फ्राई करना है। मैं इसमें टमाटर डाल दूँगी और टमाटर को पूरे अच्छे तरह से मिक्स कर लूँगी, क्योंकि टमाटर थोड़ा टाइम लगता है पकने में। इसके लिए मैं दो चम्मच इसमें नमक डालूँगी, जिससे टमाटर जल्दी पक जाए। देखिए टमाटर गल चुके हैं और अब मैं इसमें दाल चावल डालूँगी, जिसको मैंने चार पाँच पानी से धो लिया था और इसमें अच्छे से मैं इसको डाल के मिक्स करूँगी। जितने मैंने दाल चावल लिए हैं उसके डबल में पानी लूँगी। मैंने तीन गिलास दाल चावल लिए तो मैं छः गिलास पानी इसमें डालूँगी और इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। अब इसको बंद करके एक सीटी लगवाऊँगी क्योंकि चावल जल्दी गल जाते हैं और अब मैं सीटी का इसका इंतज़ार करूँगी, तब तक मैं चटनी बनाती हूँ। मैंने चटनी बनाने के लिए ये सामान लिया है, कुछ धनिया लिया है और तीन मिर्चा ली हैं। आप अपने अनुसार मिर्चा ले सकते हैं, आप कम या ज़्यादा। और छः लहसुन लिए हैं, चार टमाटर लिए हैं। इनको मैं मिक्सी जार में काट के पीस लूँगी। मैंने सब कुछ जार में डाल दिया। अब इसमें एक चम्मच नमक डालूँगी और मैं इसको पीसूँगी। देखिए चटनी कितनी अच्छे से पिस गई है और ये टमाटर धनिया की चटनी इस खिचड़ी के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है और मैं इसको बाउल में निकाल लूँगी और तब तक मेरी देखिए सीटी भी आ गई। अब मैं इसको देखूँगी खोल के कि मेरी खिचड़ी कैसी पकी है। देखिए कितनी अच्छी सी और चटकी खिचड़ी बन गई है। मैं इसको प्लेट में सर्व करूँगी। अगर आपको मेरी खिचड़ी की रेसिपी और चटनी की पसंद आई हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा।
मैं Dahi Vade बनाने जा रही हूँ। मैंने एक कप मूंग की दाल ली है, एक कप उड़द की दाल ली है। इनको मैंने रात में ही भिगो के रख दिया था और ये कितनी अच्छी फूल गई हैं। देखिए, अब मैं इनको जार में दो बार में पीसूँगी और इसको मुझे महीन नहीं पीसना है, थोड़ा सा दरदरा पीसना है। और मैं इसमें थोड़ा सा पानी मिलाऊँगी, वो भी आधे कप से कम पानी, जिससे बैटर ज़्यादा पतला ना हो जाए और गाढ़ा ही बना रहे। ये देखिए मेरा बैटर पिस गया है और कितना अच्छा गाढ़ा और दरदरा पिसा है। इसको मैं एक बाउल में निकाल लूँगी। अब मैं इसमें चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा मिलाऊँगी और फिर इसको मैं अच्छे से फेंटूँगी। और आप जितना ज़्यादा हो सके इसको फेंटिए। मैं कम से कम आठ दस मिनट के लिए फेंटूँगी, जिससे ये स्मूथ हो जाए। और फेंटते फेंटते ये स्मूथ तो होगा, इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। देखिएगा, फिर इसको मैं एक पानी में चेक करके देखूँगी कि ये परफेक्ट बन गया है कि नहीं। अगर ये ऊपर तैरने लगेगा तो मेरा बैटर रेडी हो गया है। देखिए ये ऊपर तैरने लगा है। हाँ, मेरा बैटर बिल्कुल रेडी है। अब मैं इसमें कुछ मसाले मिलाऊँगी। एक चम्मच घिसा हुआ अदरक, दो कटी हुई हरी मिर्चा डालूँगी, एक चम्मच नमक डालूँगी और आधी चम्मच हींग डालूँगी। इसको मैं अच्छे से चारों तरफ मिक्स कर लूँगी, पूरे बैटर में अच्छे से मिक्स हो जाए। बैटर रेडी हो गया है। इस सब चीज़ों से Dahi Vade और टेस्टी हो जाएंगे। मैंने गैस पर कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए पहले ही रख दिया था और उंगलियों को गीला करके मैं इसमें बैटर को धीरे-धीरे डालूंगी। जब आप तेल में बड़े को डालेंगे तो गैस को लो या मीडियम फ्लेम में ही रखिएगा, इससे ये अंदर से अच्छे से पक जाएं। चारों तरफ से पलट पलट के सेकिए, जब तक ये ब्राउन कलर के ना हो जाएं तब तक आप सेकिए। देखिए मेरे अब ये ब्राउन कलर के हो गए हैं। अब मैं इसको प्लेट में निकाल लूँगी। अब मैं इनको गर्म पानी में भिगो रही हूँ और आप भी अच्छे से पानी में भिगोइएगा। दस पंद्रह मिनट के लिए आप इसको पानी में रख दीजिए और ये अच्छे से मुलायम हो जाएंगे। अब मैं इसको पंद्रह मिनट के लिए ढक कर रखूँगी। देखिए पंद्रह मिनट हो गए हैं। अब मैं इन सबको पानी से निचोड़ कर बाहर निकालूंगी। देखिए मेरे बड़े कितने ही स्पंजी हो गए हैं। आप उतने ही बड़े भिगोइएगा जितने आपको खाने हो, बाकी आप इसको समय के लिए रख भी सकते हैं।
मैं इनको सर्व करूँगी और सबसे पहले मैं दही डालूँगी। दही में सारे बड़े अच्छे से भीग जाएँ, इतना दही होना चाहिए। अब मैं इसमें भुना हुआ पिसा जीरा डालूँगी और फिर काला नमक डालूँगी और थोड़ा सा सफ़ेद नमक भी डालूँगी और थोड़ा चाट मसाला डालूँगी। चाट मसाला डालने से इसमें और भी टेस्ट आ जाता है। और इसके बाद में चटनी, खट्टी मीठी चटनी मैं इसमें डालूँगी। और ये देखिए कितने अच्छे मेरे Dahi Vade लग रहे हैं। आप इसको खाकर देखिएगा। अब मैं इसमें धनिया डालूँगी और फिर मैं आपको काट के दिखाऊँगी ये अंदर से कितने सॉफ्ट बने हुए हैं। देखिए कितने सॉफ्ट है। आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो आप लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अब मैं नेक्स्ट वीडियो मिलती हूँ। जय माता दी।